हेलो एंड वेलकम. आइए आज का टॉपिक शुरू करते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। 100 नंबर और 50 नंबर के हिंदी में अक्सर ये सवाल पूछे जाते हैं। ये है संक्षेपण। हाँ, संक्षेपण। संक्षेपण आखिर होता क्या है? देखिए, संक्षेपण होता है कम से कम शब्दों में, देखिए अगर आप देख सके तो, कि कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक, कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक विचारों और भावों को प्रस्तुत कर पाने की कला ही संक्षेपण है। जो हम कहना चाह रहे हैं शायद आप समझ गए होंगे संक्षेपण के बारे में। तो चलिए इसे शुरू किया जाए, लेकिन उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया और अगर आप इसी तरीके के वीडियोस चाहते हैं और मेरे जज्बे को इसी तरीके से कायम रखना चाहते हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब तो ज़रूर कर ही लीजिए, और हाँ, अपने दोस्तों मित्रों को भी ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा जिन्हें संक्षेपण में परेशानी होती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक संक्षेपण। देखिए ये सवाल है, संक्षेपण करें। देख रहे हैं 4 नंबर का है ये, एग्जामिनेशन में आया हुआ, पहले आया करता था, कभी 3 है, कभी 4 है, कभी 7 है, इस तरीके से। देखिए संक्षेपण करें, इस पे कहता क्या है, इसमें लिखा हुआ है चरित्र निर्माण जीवन की कुशलता की कुंजी है, जो मनुष्य अपने चरित्र की ओर ध्यान देता है वही। इसे आप पढ़ लीजिएगा, हम आपका समय ज़्यादा नहीं लेना चाहेंगे। तो अगर इसको देखा जाए तो आप इसमें करना क्या होता है कि टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स लिखने होते हैं, ठीक है, कितने हुए शब्द कितने हैं, तो इसमें 101 है। अब 101 है तो इसे 3 से डिवाइड कीजिए, तो ये कोई मैथमेटिक्स का फॉर्मूला तो है ना भैया, मैथमेटिक्स तो है ना कि 101 है तो 101 से ही डिवाइड करें। अपने सहूलियत के लिए 102 से कर दे ताकि 3 से ज़्यादा अच्छे से कट जाए। तो ये टोटल लमसम इसका सारांश किया हुआ शब्द आना चाहिए 34। तो हम लोग करते क्या है कि इसमें एक तरफ लिखेंगे कुल शब्दों की संख्या, जिसको जोड़ देंगे सारे चीज़ों को, 1 2 3 4 5 6 7 8, सबको जोड़ना है पूर्ण विराम और कोमा को छोड़ के। ये सब जो है ना, इस सबको छोड़ के सारे शब्दों को जोड़ देंगे। 101 है इसमें, हर इसमें अलग अलग आता है, और उसके बाद इसको हम लोग जोड़ देंगे। इस चीज़ को याद रखिए। शीर्षक फिर देंगे इसमें हम लोग, देखिए दिखलाते हैं हम आपको।
आ, ये रहा, देखिए दिख रहा है ये, यहाँ से लेके यहाँ तक। देखिए पहले तो इसमें शीर्षक देंगे हम लोग, चरित्र निर्माण। क्यों ऐसा? तो आप अगर उसमें देखे होंगे तो बार बार चरित्र निर्माण बोल करके शब्द आ रहा था। तो पहला हम लोग देंगे इसमें शीर्षक यानी कि नाम। तो वो जो संक्षेपण के लिए जो पैराग्राफ दिया था उसमें जिस टॉपिक पे ज़्यादा देर बात की गई है, ज़्यादातर बात हो रही है, वो यही था चरित्र निर्माण। तो इससे हम लोग कुछ मिल मतलब कुछ शब्द जो है, कुछ वाक्य ऐसे उसको मिला जुला करके उसका मे मतलब उसका सारांश यही निकाला गया कि चरित्र निर् चरित्र निर्माण से मनुष्य में संघर्ष शक्ति आती है, चरित्र के माध्यम से ही व्यक्ति जीवन में सफल और विजयी होता है, चरित्रवान अपनी अबाध प्रगति से सबको प्रभावित करता है तथा सभी नतमस्तक होते हैं। और उसके बाद लिखने के बाद कुल शब्दों की संख्या तो 101 और संक्षेपित शब्दों की संख्या हम लोग लिखेंगे, उसको साइड में कहीं डिवाइड करके देख लेंगे भैया, और उसको क्या करेंगे 34 या जो भी होगा, मान लीजिए 150 होगा तो यहाँ संक्षेपित शब्दों की संख्या 50 हो जाएगी, है ना। मान लीजिए 120 होगा तो यहाँ संक्षेपित शब्दों की संख्या 40 हो जाएगी। मान लीजिए यहाँ 90 होगा कुल संक्षेपित शब्दों की संख्या तो यहाँ 30 हो जाएगा। हो सकता है कि बेरोजगारी पर बार बार सवाल आ रहा हो, आ, मतलब उसमें संक्षेपण दिया हो प्रश्न में, तो यहाँ पे बेरोजगारी की समस्या शीर्षक आ जाएगा। तो कोई ज़रूरी नहीं है कि हम जो बताएं वही हो हर बार, ठीक है। तो आपको करना क्या है, बस केवल शब्दों को गिनना है, कुछ शब्दों की संख्या लिखनी है, उसे 3 से डिवाइड करके यहाँ पे कुछ संक्षेपित शब्दों की संख्या लिख देनी है, सबसे ऊपर में शीर्षक लिख देना है और कुछ शब्द कुछ वाक्यों को आ, ऐसा तोड़ मरोड़ के लिखना है, तोड़ मरोड़ कर कि बात वही आए, कान सीधा ना पकड़ के थोड़ा टेढ़ा पकड़े है। आप समझ ही रहे हैं, आप खुद ही समझदार हैं। और हाँ, वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर ना पसंद आया हो तो डिसलाइक ना करके मेरे को कमेंट में बताइए कि मेरे में क्या कमी रह गई है। Okay, bye, best of luck for your examination. अपने दोस्तों को इसे शेयर कीजिएगा। बाय।